एक गीत आप लोगों ने कभी सुना होगा और हमारी परम सम्मानित दीदी आपने भी सुना होगा, आपको आनंद आएगा ऐसा मेरा विश्वास है।
कौन सा?
लेकिन लेकिन मुंदेला भैया को नहीं मिलेगा मोबाइल में।
चाचा जी गीत कह रहा है,
क्या बेटे क्या?
ज्योति जी एक थोड़ा सा संदेश दे दें, चार बजा है, ये आपका अंतिम। जी जी जी, क्योंकि कुछ
ठीक है ठीक है दादा, जैसा आपका आदेश हम वैसा काम करेंगे।
आपका।
गीत कभी आया, अरे मैंने अपने मन मंदिर में साजन तुझको बिठाया, कि मैंने अपने मन मंदिर में साजन तुझको बिठाया, तू मेरे नैनों का काजल पलकों बीच सजाया, तो मेरे खोए खोए सपने भी, मेरे खोए खोए सपने भी दिल पर आज मिल गए, मिल गए, मिल गए, मिल गए। और फिल्म वालों ने कहा चाचा जी तेरी नीली नीली आंखों के, तेरी नीली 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 नीली, तेरी नीली नीली आंखों के दिल पे तीर चल गए, चल गए, चल गए, चल गए। और जब तीर चल गए तो ये देख के दुनिया वालों के दिल जल गए, जल गए, जल गए। तेरी नीली नीली आंखों के, तेरी नीली नीली आंखों के दिल पे तीर चल गए, चल गए, चल गए, चल गए।
और इन्हीं पंक्तियों पर ये हमारे परम सम्मानित चाचा श्री ब्रजेश कुमार नायक जी, ग्राम आरी, आपकी ओर से ये सौ पद मुद्राओं का आशीर्वाद है, हृदय से नमन है। कहते हैं ओल्ड is gold, ये कभी पुराने नहीं होते।
वाह,
जब भी आप इनको सुनेंगे, ये पुराने गाने जब भी आप सुनेंगे तब भी मन में लगेगा कि कुछ सुना है। लेकिन देखिए एक बात आई, जिस समय सतयुग में राजा हरिश्चंद्र जी पुत्र सहित और अपनी पत्नी सहित बिकने के लिए टहल रहे हैं, जिस समय दान कर दिया
तो
उस समय देखिए हुआ क्या
क्या हुआ बड़े?
कि अवधपुरी से बिकने चले हैं।
शाबाश, शाबाश,
जिस समय तीनों राजा हरिश्चंद्र जी, उनका पुत्र रोहितास और पत्नी तारा के अवधपुरी से बिकने चले हैं तीनों प्राणी काशी, तो सबके मुखड़े उतरे उतरे चारों ओर उदासी।
बात है।
वाह।
वो तीनों लोग जिस समय चले उस समय पूरा नगर रो रहा कि अरे ये क्या थे और आज क्या है। और देखिए तीनों लोग जिस समय उदास हैं तो हुआ क्या
हाँ, क्या हुआ बड़े?
कि अवधपुरी से बिकने चले हैं तीनों प्राणी काशी, तो सबके मुखड़े उतरे उतरे चारों ओर उदासी। तो व्याकुल नगरी पल पल, व्याकुल नगरी पल पल, पर वो तीन हंस रहे हंस रहे हंस रहे हंस रहे। पूरी नगरी दुखी है, व्याकुल है, लेकिन वो तीन वो कर्म पथ पर धर्म पथ पर चले, वो
हाँ,
हाँ बिल्कुल, शाबाश शाबाश बेटे।
तीनों खुश हैं। तो नगर के हर नैना सजल सजल, हर नैना सजल सजल, पर वो तीन हंस रहे हंस रहे हंस रहे हंस रहे। और इधर त्रेता में जिस समय भगवान रामचंद्र जी, लक्ष्मण जी और माता जानकी जी
हाँ
चल रहे हैं वन के लिए, तो देखिए कि कर्म मार्ग पर तीनों निकले,
कैसे? बहुत अच्छे बहुत अच्छे, शाबाश।
तुम बहुत बजाते हो बच्चे।
कि कर्म मार्ग पर तीनों निकले वेश बना वनवासी,
कैसे बेटे?
तो सबके मुखड़े उतरे उतरे चारों ओर उदासी। तीनों लोग खुश हैं,
हाँ कौन कौन?
कौन कौन बेटे?
तीनों लोग भगवान रामचंद्र जी, लक्ष्मण जी और जानकी जी,
हाँ जय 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 हो,
हाँ हाँ कैसे बेटे?
कि अब तो अब तो मैं जिस उद्देश्य से आया हूं
वाह वाह,
वो उद्देश्य पूरा होने वाला है।
क्या बात है,
लेकिन अयोध्या वाले रो रहे हैं, अरे कहाँ राज तिलक की तैयारी हो रही थी और ये रंग में भंग कैसे हो गया।
हाँ हाँ
बिल्कुल।
क्या बात है बेटे, शाबाश।
कि कर्म मार्ग पर तीनों निकले वेश बना वनवासी, तो सबके मुखड़े उतरे उतरे चारों ओर उदासी। तो द्रग छलक रहे छल छल, द्रग छलक रहे छल छल, द्रग छलक रहे छल छल, पर वो तीन हंस रहे हंस रहे हंस रहे हंस रहे।
और इधर द्वापर में राजा मोरध्वज और उनका बेटा ताम्रध्वज और पत्नी शैव्या,
हाँ कैसे?
हाँ
जिस समय अर्जुन जी और भगवान कन्हैया जी पहुंच गए परीक्षा लेने, कहा तुम्हारे बेटे का मांस खाएगा मेरा ये भूखा शेर।
तो हाँ क्या हुआ बेटे?
तो देखे हुआ क्या, नगर वालों ने जान लिया
हाँ कैसे?
कि दान कला में जान जाएगी, जान गए पुरवासी। कि दान कला में जान जाएगी, जान गए पुरवासी। तो सबके मुखड़े उतरे उतरे चारों ओर उदास।
बस बस।
और हुआ क्या
हाँ
कि सब आए निकल निकल, अपने घरों से सब निकल के आ गए। दीदी कहीं लिखा मिलता है कि पुत्र पर आरा चला और कहीं लिखा मिलता है कि पिता पर,
वाह, ओहो,
लेकिन उससे कोई मतलब नहीं है, हमको मतलब सिर्फ एक से है,
हाँ हम लोगों से मतलब नहीं।
आओ का
हाँ एक से है केवल, बस बस केवल एक से है।
हाँ
एक से मतलब है। तो नगर वालों ने सोचा कि अब तो एक मरेगा ही।
आओ का
हाँ अब एक मरेगा।
सब आए निकल निकल, सब आए निकल निकल, पर वो तीन हंस रहे हंस रहे हंस रहे हंस रहे। अब एक बात और देखें, इस कलयुग में जिस समय भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु तीनों को फांसी की सजा सुनाई गई, उस समय पूरा लाहौर रो रहा था।
हाँ आओ का हाँ
लेकिन देखिए फांसी होनी थी तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को, लेकिन
हाँ
कैसे?
फांसी एक दिन एक दिन पहले ही दे दी गई।
हाँ
वाह,
जनता का आक्रोश देखकर, गुस्सा देखकर एक दिन पहले ही तीनों को फांसी दे दी गई।
हाँ
आओ का
और तीनों तीनों जिस समय बलिदान हो रहे थे, पूरा लाहौर रो रहा था। तो कहना पड़ा
है, क्या?
क्या भगत सिंह सुखदेव राजगुरु ने जब पाई फांसी,
बस भैया बस।
क्या भगत सिंह सुखदेव राजगुरु ने जब पाई फांसी, तो सबके मुखड़े उतरे उतरे चारों ओर उदासी।
वाह,
तो भारत के राज कमल, भारत के राज कमल पर वो तीन हंस रहे, हंस रहे, हंस रहे, हंस रहे। पर वो तीन हंस रहे, हंस रहे, हंस रहे, हंस रहे। हृदय से आप सभी को धन्यवाद है। इन तालियों के लिए मुझे बहुत बहुत आभार व्यक्त कर रही हूँ, धन्यवाद है आप।
जय जय।
जब भरत जी से मिलने उनकी माँ गई और रोने लगी, इन लोगों को कुछ और समझ में आ रहा है। <laughs>
बहुत परेशान।
भरत जी से जब उनकी माँ मिलने गई तो उन्होंने कह दिया कि माँ ये रो क्यों रही हो, क्यों रो रही हो? अरे मैं बलिदान हो रहा हूँ और धन्य है, धन्य है ऐसा मेरा भाग्य कि मैं मातृभूमि की रक्षा के लिए काम आ रहा हूँ।
है, है।
सबको ये सौभाग्य नहीं मिलता माँ।
शाबाश बेटे।
आगे आगे तुम इस तरह से उतरा हुआ चेहरा बाहर लेकर के जाओगी, आंसू पोंछते हुए जाओगी तो दुनिया की माएं डर जाएंगी और फिर शायद कोई भगत सिंह पैदा ना हो।
है तो है
इसलिए माँ यहाँ से मुस्कुराते हुए निकलो तो मुझे अच्छा लगेगा।
जय हो, जय हो। बहुत अच्छे बेटे, शाबाश
हाँ
एक कहानी का छाट की किताब में मिलेगा, भगत सिंह के पत्र में।
शाबाश बेटे, शाबाश शाबाश।
चलो सोनू बेटा हंसो।
हाँ।